हेलो इन्वेस्टर्स, आई होप आप सभी स्वस्थ होने के साथ स्टॉक मार्केट से अच्छा प्रॉफिट कमा रहे होंगे। जैसा कि काफ़ी दिन से स्टॉक मार्केट में आपको गिरावट देखने को मिली, लेकिन करेक्शन होते भी जल्दी नजर आ सकते हैं। GTL infra को लेकर आज भी इन्वेस्टर्स के मन में काफ़ी सारे सवाल हैं। लास्ट ये शेयर 2.94% गिरकर 1.65 पर क्लोज हुआ। बीच में एक बार अप ट्रेंड जरूर देखने को मिला था, जहां अपर सर्किट लगातार देखने को मिला और ये 2.40 के लेवल को भी इसने टच किया, जबकि काफ़ी टाइम से ये 1.60 और 1.90 के प्राइस बैंड में ज़्यादा घूमता नजर आया। लास्ट मंथ IDBI trustee ने भी GTL और GTL infra के शेयर्स को बेचा था। कहीं ना कहीं ये भी एक रीज़न रहा शेयर प्राइस गिरने का। वैसे इस कंपनी में कौन सा आपको कहीं ज़्यादा देखने को मिलेंगे? Consistent loss, debt burden, promoters pledging, inadequate promoters holding, decreasing domestic institutions holding, negative point जरूर है। 5G को लेकर अगर कोई पॉजिटिव न्यूज़ आए तो अच्छा रह सकता है, क्योंकि दूसरी ओर क्लाइंट भी काफ़ी बड़े हैं इनके, जैसे वोडाफोन आइडिया, एयरटेल, जियो। बाकी शेयर प्राइस को देखकर ऐसा कोई कॉन्फिडेंस दिखाई नहीं देता। बुक वैल्यू भी नेगेटिव में ही है। रिसेंट न्यूज़ के according non executive non independent director का रेजिग्नेशन भी देखने को मिला। कुल मिलाकर ये स्टॉक इस प्राइस बैंड में घूमता नजर आ सकता है। देखो, ये मेरा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, सबका अलग हो सकता है। अब सब कुछ फंडामेंटल्स पर भी काम नहीं करता, हालांकि एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स को पॉजिटिव न्यूज़ का इंतजार जरूर रहेगा। बाकी कोई न्यूज़ आएगी तो ही हम इस कंपनी को अब कवर करेंगे। वैसे तो स्टॉक अभी ओवरबोट जोन में नहीं है, लेकिन रेड फ्लैग आपको जरूर देखने को मिलेगा। 5G की कोई पॉजिटिव न्यूज़ आए टेलीकॉम सेक्टर के लिए, इन्वेस्टर्स को उसी का इंतजार है। इसको शायद डिनाई नहीं किया जा सकता। जाने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.